सो आशिकों 2023 के अंदर चेतक का एकमात्र इलेक्ट्रिक स्कूटर आता था, पर वो हमारा कल था और ये हमारा आज है। चेतक ने 2024 में अपने चार नए इलेक्ट्रिक स्कूटर्स लॉन्च कर रहे हैं जो ये रहे। पर भाई ये तो दो हैं, फिर चार कैसे हुए? अरे नहीं नहीं, ये दो नहीं, ये चार ही हैं। लोग बताता हूँ, पर पहले बात कर लेते हैं कि 2024 के CHETAK URBANE और CHETAK PREMIUM में अंतर क्या है। तो ये है CHETAK URBANE 2024 और ये है CHETAK PREMIUM 2024। सो भाई लोगों, जैसे कि आप देख रहे हो कि फिजिकली दिखने में तो कोई भी चेंजेस के अंदर नहीं है, पर फिर भी चेंजेस क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सो फिजिकल चेंजेस में सबसे बड़े चेंज की बात कर लेते हैं। सबसे शुरू के अंदर बजाज चेतक में डिस्क ब्रेक आता था, पर अब जो अर्बन वेरिएंट है उसके अंदर से डिस्क ब्रेक हटा लिया गया है। तो लोगों ने बहुत ज़्यादा कंप्लेंट करी थी कि स्कूटर के अंदर आपने डिस्क ब्रेक हटा लिया तो ब्रेकिंग को लेके थोड़ा सेफ्टी को लेके थोड़ा इसमें कॉम्प्रोमाइज़ करा गया है। पर प्रीमियम वेरिएंट के अंदर क्योंकि इसका प्राइस भी अब ज़्यादा है तो इसके अंदर बजाज ने वो गलती को सुधार लिया है और प्रीमियम वेरिएंट के अंदर आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है। अब वो गलती सुधार ली गई है या फिर उसके लिए आप ज़्यादा पैसे दे रहे हो इसलिए आपको दिया जा रहा है, वो मुझे नहीं पता। सो अगर आपको भी लगता है कि गाड़ी के अंदर डिस्क ब्रेक होना चाहिए तो आपको अर्बन नहीं, आपको प्रीमियम मॉडल लेना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं दूसरे बड़े फिजिकल चेंज की, जो है डिस्प्ले। CHETAK URBANE के अंदर आपको गोल्ड डिस्प्ले मिलता है जो कि एलसीडी डिस्प्ले होता है और एक बहुत बेसिक डिस्प्ले होता है। ये देखिए, इसके अंदर आपको बहुत बेसिक चीज़ें देखने को मिल जाती है। पहले जो ये डिस्प्ले होता था वो सिंगल कलर में आता था, पर अब इसको कलरफुल कर दिया गया है। अब हम बात कर लेते हैं कि CHETAK PREMIUM के अंदर कैसा डिस्प्ले आता है। तो ये देखिए, CHETAK PREMIUM 2024 के अंदर आपको 5 इंच का टीएफटी डिस्प्ले मिल जाता है, जो सेम टीवीएस iQube के अंदर आता है। सो नए वाले CHETAK PREMIUM 2024 के अंदर डिस्प्ले कुछ इस तरह का आता है। जब स्टार्ट करते हो तो चेतक लिखा आता है, इसके बाद फिर ये आपको welcome करता है। अब क्योंकि गाड़ी साइड स्टैंड पे लगी हुई है इसलिए यहाँ पे लिखा आ रहा है साइड स्टैंड डाउन। आपको अगर इसको स्टार्ट करना है तो पहले आपको साइड से हटाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको दिख जाता है कि आज तारीख कितनी है, यहाँ पे टाइम आ जाता है, यहाँ पे आपका ऑडोमीटर है, यहाँ पे आपको गाड़ी में कितनी परसेंट बैटरी है वो दिखाया जाता है, और यहाँ पे आपको कितनी रेंज मिलेगी वो दिखाया जाता है। यहाँ पे नेविगेशन का साइन बना हुआ है क्योंकि इस गाड़ी के अंदर टर्न बाय टर्न नेविगेशन का एडवांस फीचर भी दिया हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे तो नोटिफिकेशन का साइन बना हुआ है, इसी के अंदर जाके आप कॉल अलर्ट वाला फीचर भी देख सकते हो। अब जो ये म्यूजिक का साइन बना हुआ है वो इसलिए बना हुआ है क्योंकि CHETAK PREMIUM 2024 के अंदर आपको म्यूजिक कंट्रोल भी मिल जाता है, आप जो है गाने को चेंज भी कर सकते हो। अगला जो चेंज है वो बटन्स के अंदर है। अर्बन वेरिएंट के अंदर आपको कुछ इस तरह का बटन सेटअप मिल जाता है, जबकि CHETAK PREMIUM के अंदर आपको कुछ इस तरह के बटन्स मिलते हैं, जिससे ये पूरा टीएफटी डिस्प्ले कंट्रोल होता है, क्योंकि ये एक टच डिस्प्ले नहीं है। अब देख लेते हैं कि ये बटन से कंट्रोल कैसे होगा। बटन्स की बात करें तो ये आपका इंडिकेटर का बटन है, इससे ये ऑन हो जाएगा और यहीं से ये इसको ऑफ कर सकते हैं। ये आपका रिवर्स का बटन है, ये आपका बटन जो है वो डिग्गी खोलने के लिए, इसको अगर आप एक बार प्रेस करोगे तो आगे का ग्लव बॉक्स खुल जाएगा और इसको आप थोड़ा लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो आपका बूट स्पेस ओपन हो जाएगा।
ये डी का मतलब है ड्राइव। इसको आप अगर ब्रेक प्रेस करके ये वाला बटन को प्रेस करोगे तो ये न्यूट्रल से ड्राइव मोड के ऊपर आ जाएगी। और ये जो बटन है इसका मतलब है सेलेक्ट। यही ड्राइव बटन को आप दोबारा दबाओगे तो यहाँ से आप मोड भी चेंज कर सकते हो। ये देखिए स्पोर्ट्स मोड है, ये देखिए इको मोड है। अब जो भी इसके अंदर फीचर्स दिए हैं, ये वाला जो बटन है ये सेलेक्ट का बटन है, जो फीचर्स हम एक्टिवेट करेंगे उसको ओके करने के लिए। बताता हूँ कैसे। जैसे अगर आप ये वाला बटन प्रेस करेंगे, ये ऊपर वाला, तो यहाँ पे आपको नेविगेशन कनेक्ट करने का जो है ऑप्शन दिख जाएगा। और अगर आपको इसको बैक जाना है तो आपको यहाँ पे ये वाले बटन को प्रेस करना होगा। अब इसी बटन को आप नीचे वाले बटन को जब प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको म्यूजिक जो है वो कंट्रोल मिल जाएगा। इसको वापस बैक आने के लिए आपको ये वाले बटन को प्रेस करना होगा। लेफ्ट साइड की बात करें तो ये आपका लेफ्ट वाला इंडिकेटर है, यहाँ से ये ऑन हो जाता है और यहाँ से ये बंद हो जाता है। ये आपका हाई बीम और लो बीम का बटन है, ये आपका हेडलाइट ऑन करने का बटन है और ये आपका हॉर्न का बटन है। अब ये वाले जो बटन है ये आपके कंट्रोल यूनिट्स के हैं। यहाँ पे आपको ऊपर दिखाता है कि अगर गाड़ी में कोई एरर्स होगा तो वो यहाँ पे दिखा देगा। नीचे करोगे तो अब ये वार्निंग आ जाएगा, जैसे साइड स्टैंड अभी डाउन है, साइड स्टैंड लगाए गाड़ी का। उसके बाद अगर कोई नोटिफिकेशन आएंगे तो वो यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद यहाँ से आप फिर से बैक चले जाइए। अगर आप नीचे वाले बटन को प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको Bluetooth, settings, vehicle information, display का ऑप्शन दिख जाएगा। अब अगर हमें सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे आके हम इसको सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आपको साइड में दो ऑप्शन दिख जाते हैं, दो थीम अवेलेबल है आपके पास, एक है टेक्नो, एक है प्लानो, और नीचे आपको ब्राइटनेस दिख जाता है। तो पहले मैं आपको ये चेंज करके दिखा देता हूँ कि टेक्नो कैसा दिखता है और प्लानो कैसा दिखता है। अब अगर मैं आपको ब्राइटनेस पे जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे इसको बैक करना होगा, फिर से मुझे इसको सेलेक्ट करना होगा और ये इस वाले बटन से मैं नीचे आऊँगा तो यहाँ पे मैं ब्राइटनेस लेवल को एडजस्ट कर सकता हूँ। अब अगर मुझे इसको कम या ज़्यादा करना है तो वो मैं यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ। अब देखिए यहाँ से अगर आपको चीज़ को एडजस्ट करना है तो वो यहाँ से होगी, और अगर आपको ये वाली चीज़ को एडजस्ट करना है तो वो यहाँ से होंगे। अब हम बैक जाके देख लेते हैं कि दूसरी चीज़ें क्या क्या है। तो यहाँ से इसके बाद यह है ब्लूटूथ का फीचर। अब यहाँ पे इसको सेलेक्ट करने के लिए फिर से मैं बटन दबाऊंगा और यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन आ रहा है वो ब्लूटूथ, कि आपकी गाड़ी का ब्लूटूथ ऑन है तो इसमें ये ऑन दिखा रहा है। उसके बाद नीचे ये दिखाएगा आपको कि कौन कौन से डिवाइसेस जो हैं वो इससे प्लेयर्ड हैं। तो अभी क्योंकि कोई डिवाइस पेयर्ड नहीं है इसलिए यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं दिखा रही है। तो हम बैक जाके फिर देख लेते हैं दूसरा क्या है। अब बात कर लेते हैं सेटिंग्स की। तो सेटिंग्स के अंदर सबसे पहले सेटिंग्स जो आती है वो टाइम की सेटिंग्स आ जाती है, आपको कुछ चेंज करना है तो वो यहाँ से कर सकते हैं। नीचे जो सेटिंग है फिर वो डेट की सेटिंग है। उसके बाद जो आता है वो स्लॉट फेवरेट से। अब स्लॉट फेवरेट का मतलब ये होता है कि आपको अपने डिस्प्ले के ऊपर क्या क्या चीज़ें आपको दिखाना है। तो अगर आपको ऑक्सिलरी बैटरी का वोल्टेज दिखाना है तो आपको सेलेक्ट कर लीजिएगा। डिस्टेंस टू सर्विस अगर आपको दिखाना है तो आपको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन है वो है गाइड टूर सीन का। अब इसका मतलब ये है कि अगर आप इस गाड़ी के सारे फीचर्स देखना चाहते हो, उनका डेमो, तो वो आप यहाँ से देख सकते हो उसको सेलेक्ट करके। ये देखिए अब आ जाते हैं अगले ऑप्शन पे जो है व्हीकल इन्फॉर्मेशन, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपको दिखाता है कि सर्विस details, गाड़ी की सर्विस जो ड्यू है वो 720 किलोमीटर पे ड्यू है, उसका सॉफ्टवेयर वर्जन जो है वो ये है, कोई भी अपडेट आएगा तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। उसके बाद अगर हम अबाउट व्हीकल पे आते हैं तो यहाँ पे ये सारी डिटेल्स दिखाया जाता है। जो बैटरी का एस ओ एच मतलब स्टेट ऑफ हेल्थ जो है वो अच्छा है। इसके बाद ट्रिप इन्फॉर्मेशन, आपका जो ट्रिप है मतलब गाड़ी अभी एक डिस्टेंस से दूसरे डिस्टेंस पे कितने किलोमीटर चली है। अब यहाँ से हम इस बटन को दो बार प्रेस करके होम स्क्रीन पे आ जाते हैं। एक और फिजिकल डिफरेंस जो है सीट के अंदर, CHETAK URBANE के अंदर आपको सिंगल टोन कलर की सीट मिलती है, जबकि प्रीमियम के अंदर आपको, क्योंकि आपने थोड़े ज़्यादा पैसे दिए हैं इसलिए इसमें आपको ड्यूअल टोन कलर की सीट मिल जाती है। एक और बड़ा फिजिकल डिफरेंस जो कि चार्जर के अंदर है, तो CHETAK PREMIUM का चार्जर है वो कुछ इस तरह दिखता है और जो CHETAK URBANE का चार्जर है वो कुछ इस तरह से दिखता है। अब अगर हम चार्जिंग टाइम की बात करें तो CHETAK PREMIUM को चार्ज करने के लिए, जो कि ये यहाँ से चार्ज होती है, इसको फुल चार्ज करने में तकरीबन आपको साढ़े चार घंटे का समय लगेगा, जबकि जो CHETAK URBANE है उसको फुल चार्ज करने में आपको चार घंटे पचास मिनट का समय लगेगा। अब चार्जर के अंदर एक छोटा सा कैच है, वो ये कि CHETAK PREMIUM को चार्ज करने के लिए आपको अर्थिंग की जरूरत पड़ेगी, जबकि CHETAK URBANE को चार्ज करने के लिए आपको अर्थिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी। बूट स्पेस की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों के अंदर आपको 21 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं सबसे ज़रूरी सवाल की, कितना देती है। सो भैया देखो, इन गाड़ियों में फिजिकली देखने में तो कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बूट स्पेस भी सेम है, पर बैटरी वाइज चेंजेस दिए गए हैं। CHETAK URBANE के अंदर आपको 2.9 किलोवाट आवर्स का बैटरी पैक मिलता है, जबकि CHETAK PREMIUM के अंदर आपको 3.2 किलोवाट आवर्स का बैटरी पैक मिल जाता है। अब क्योंकि बैटरी में थोड़ा सा अंतर है तो इसलिए रेंज में भी अंतर है। इस गाड़ी की जो आईडीसी रेंज है वो 127 किलोमीटर से और इस गाड़ी की जो आईडीसी रेंज है वो 113 किलोमीटर से। अब बात कर लेते हैं टेक पैक की, जो आपको एडिशनल पेमेंट देना होगा कुछ एडवांस फीचर के लिए। तो अगर आप CHETAK URBANE में टेक पैक लेते हो तो आपको आठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे और CHETAK PREMIUM के अंदर आपको नौ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे। अब बात कर लेते हैं कि नौ हज़ार रुपये टेक पैक के एक्स्ट्रा देके आपको इस गाड़ी में मिलता क्या क्या है। तो सबसे पहले आपको सिक्वेंशियल इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, कॉल अलर्ट मिल जाता है, म्यूजिक कंट्रोल मिल जाता है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिल जाता है, हिल होल्ड मिल जाता है और स्पोर्ट्स मोड मिल जाता है। अब अगर मोटर की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में मोटर में कोई भी डिफरेंस नहीं है, पर CHETAK URBANE के अंदर विदाउट टेक पैक इसकी जो टॉप स्पीड है वो 63 किलोमीटर पर आवर है और टेक पैक के साथ में इसकी टॉप स्पीड 73 किलोमीटर पर आवर है। पर प्रीमियम के अंदर बिना टेक पैक के भी इसकी जो टॉप स्पीड है वो 73 किलोमीटर पर आवर ही है। पर ऐसा नहीं है कि टेक पैक लेने से बढ़ जाएगी, टॉप स्पीड सेम रहेगी। कलर की बात करें तो प्रीमियम के अंदर आपको तीन कलर ऑप्शन मिलते हैं, एक होता है ब्लू, एक होता है ब्लैक और एक होता है हेजलनट। और अगर हम अर्बन में कलर की बात करें तो इसके अंदर आपको चार कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, ब्लैक, ब्लू, वाइट और सिल्वर। सो भाई अब बात कर लेते हैं सबसे ज़रूरी चीज़ की कि चेतक हमारे कल को लेने के लिए आपको आज कीमत कितनी देनी होगी। तो दिल्ली के अंदर CHETAK URBANE का ऑन रोड प्राइस है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये और टेक पैक के लिए आपको आठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे। और CHETAK PREMIUM का ऑन रोड प्राइस है एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये और टेक पैक के लिए आपको नौ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा। और इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऐसे ही वीडियो से आप Dil Toota Biker चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।